जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम हिंदी पेडागॉजी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं आपके लिए। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, है हिंदी शिक्षा शास्त्र से संबंधित है क्वेश्चन। तो अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम जो वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जो नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ पहुँच जाएगी। और अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े तो आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें क्योंकि हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसकी पीडीएफ फाइल हम टेलीग्राम ग्रुप में उपलब्ध कर देते हैं। तो आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रैक। यहाँ पर हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसकी पीडीएफ फाइल यहाँ पर अपलोड कर देते हैं और बहुत सारा स्टडी मटेरियल सभी विषयों से संबंधित आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो चलिए आज का जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है वह है अधिगम है। तो अधिगम क्या है? विषय वस्तु को याद करना, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया या क्रमबद्ध रूप से तत्वों को जो है रटना या तत्वों को यांत्रिक रूप से पढ़ना। तो इसका जो सही आंसर है वह है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। अधिगम क्या है? अधिगम है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। अगला क्वेश्चन है भाषा सीखने में सहायक है। भाषा सीखने में सहायक है, क्या है सहायक? परिवेश, परिवार, विद्यालय या उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर दो का जो सही आंसर होगा वह है उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा कि भाषा सीखने में सहायक है। तो क्या है सहायक? परिवेश भी, परिवार भी और विद्यालय। उपरोक्त सभी विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्रकाश द्वारा भाषा की कक्षा में चित्र बनाना स्पष्ट करता है कि क्या करता है स्पष्ट? भाषा अधिगम हो रहा है, भाषा अधिगम नहीं हो रहा है, यह भाषा अधिगम प्रक्रिया का एक अंग है, यह भाषा अधिगम को बाधित करता है। तो इसका जो सही आंसर है वह भाषा अधिगम नहीं हो रहा है, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर आपको नहीं बताना है कि भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वह है भाषा अधिगम में कभी भी अनुवाद का सहारा नहीं लिया जाता। तो विकल्प नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा कि भाषा अधिगम में कभी भी अनुवाद का सहारा नहीं लिया जाता है। भाषा अधिगम के संदर्भ में यह कथन कैसा है? सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि बच्चे अपने अपना स्वयं का सामाजिक रूप से रचित भाषा तंत्र विकसित कर लेते हैं, यह कथन है। तो यह कथन किसका है आपको बताना है। अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं यह कथन किसका है।
तो इसका जो सही आंसर होगा वह है वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है, तो कौन है व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं? कौन है? स्किनर, चॉम्स्की या वाइगोत्स्की या पियाजे? तो इसका जो आंसर होगा वह है स्किनर। स्किनर विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि स्किनर और पावलोव की अवधारणा खालिस्तान में अलग नहीं है, तो किसमें अलग नहीं है? स्किनर और पावलोव की अवधारणा खालिस्तान में अलग नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वह है प्रतिक्रिया सामान्यीकरण। प्रतिक्रिया सामान्यीकरण विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सा, सात का। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षण का स्किनर सिद्धांत खालिस्तान सिद्धांत पर आधारित है, तो किस पर आधारित है? शिक्षण का स्किनर सिद्धांत खालिस्तान सिद्धांत पर आधारित है, तो यह आधारित है किस पर? ऑपरेश ऑपरेशनिज्म ऑपरेशनिज्म पर आधारित है। विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा अर्जन में बच्चे भाषा को सहज और स्वाभाविक रूप से सीखते हैं, अभ्यास या यांत्रिकता से सीखते हैं, स्वाभाविक और प्रयासपूर्ण तरीके से सीखते हैं या सहजता और अभ्यास से सीखते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वह सहज और स्वाभाविक रूप से सीखते हैं। तो विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा सीखने में सामाजिक अंततः अंतःक्रिया का महत्वपूर्ण स्थान है, यह कथन का संबंध किससे है? तो यह कथन का संबंध किससे है आपको बताना है। तो यह कथन का संबंध है वाइगोत्स्की की सी से, इनका संबंध संबंध है। विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वाइगोत्स्की ने भाषा विकास के संदर्भ में किस पर सबसे अधिक बल दिया है? तो किस पर सबसे अधिक बल दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वह है सामाजिक अंतःक्रिया पर। सामाजिक अंतःक्रिया पर सबसे अधिक बल दिया है। विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक व्यवहार के खालिस्तान और सा, सांस्कृतिक पैटर्न नमूने अवचेतन स्तर पर ग्रहण किए जाते हैं। तो क्या होगा इसका सही आंसर? आर्थिक, व्यवहारिक, राजनीतिक या भाषिक। तो इसका जो सही आंसर है वह भाषिक, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का। अगला क्वेश्चन है कि भाषा हमारे हमारी खालिस्तान को व्यवस्थित करती है, हमारी या हमारी खालिस्तान को व्यवस्थित करती है, तो व्याकरणिक चेतना, खेल प्रक्रिया, विचार प्रक्रिया या सामाजिक व्यवहार। तो इसका जो सही आंसर है वह है विचार प्रक्रिया। विचार प्रक्रिया विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पहली दूसरी कक्षा के बच्चों के साथ भाषा सिखाने के लिए ज़रूरी है कि वे उन्हें क्या बात करने के तरीकों का अभ्यास करवाया जाए, कविता गाने के आधिकारिक अवसर दिए जाएं या पारस्परिक संवाद के लिए प्रोत्साहित किया जाए या उन अपने उच्चारण पर विशेष ध्यान देने के लिए कहा कहा जाए। तो इसका जो सही आंसर होगा वह है बात बता बात कहने के तरीकों का अभ्यास कराया जाए। विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है। तो आपको यहाँ पर नहीं बताना है कि भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वह है भाषा अर्जन के लिए नियम सिखाए जाते हैं। तो विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा कि भाषा अर्जन के नियम सिखाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है। तो क्या है? विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति की पूरी आज़ादी, भाषागत शुद्धता पर बल, अध्यापक का एकालाप या दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रचुर उपयोग। तो क्वेश्चन नंबर सोलह है जो इसका वह सही आंसर है विकल्प नंबर ए कि विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति की पूरी आज़ादी, विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है। तो क्या होगा इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर सत्रह का कि भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है केवल भाषा सुनने में, सुनने से, केवल साहित्यिक पढ़ने से, भाषा की पाठ्य पुस्तक पढ़ने से, अधिक से अधिक भाषा प्रयोग से। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है जो इसका सही आंसर है वह है अधिक से अधिक भाषा प्रयोग से, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का। अगला क्वेश्चन है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। तो आपको यहाँ पर नहीं बताना है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा कि यहाँ पर नहीं पूछा है कि आपसे कि उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर जो अठारह है इसका जो सही आंसर होगा वह है कठिन शब्दों के अर्थ पूछना। कठिन शब्दों के अर्थ पूछना, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण में अनिवार्य है। तो क्या है अनिवार्य? भाषा शिक्षण में अनिवार्य है मानक भाषा पर बल या समग समग्रतावादी दृष्टिकोण या विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के साथ भिन्न व्यवहार या वर्तनी संबंधी गृह कार्य। तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर उन्नीस का वह है समग्रतावादी दृष्टिकोण, विकल्प नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी कविता पढ़ने के बाद यह जरूरी है कि बच्चे प्रश्नों के लिखित उत्तर दे सकें, उसे अपने शब्दों में दोहरा सकें, विपरीत भाव की कहानियाँ कविता लिख सकें या उन्हें अपने अनुभव संसार से जोड़ सकें। तो क्या होगा इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर बीस का? तो इसका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, उन्हें अपने अनुभव संसार से जोड़ सकें। विकल्प नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है? तो आपको यहाँ पर बताना है कि भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है। तो इसका जो सही आंसर है वह भाषा अर्जन की तरह द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी के सहज अर्ज अर्चन के लिए समझ समृद्ध समृद्ध वातावरण जरूरी है। तो विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण का विशेष अनिवार्य गुण है। तो कौन सा विषय का विस्तृत ज्ञान, बाल मनोविज्ञान का ज्ञान, शिक्षण विधियों का ज्ञान या शुद्ध उच्चारण। तो इसका जो सही आंसर है वह है विषय विषय का विस्तृत ज्ञान, यानी कि विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाषा का मुख्य कौशल है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है यह कि भाषा का मुख्य कौशल है तो क्या है? लिखना, सुनना, पढ़ना, बोलना या उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर तेईस है जो उसका वह सही आंसर है उपरोक्त सभी। क्या है? उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर विकल्प नंबर डी की भाषा का मुख्य कौशल क्या है? तो आपका आंसर होगा उपरोक्त सभी, लिखना, सुनना, पढ़ना, बोलना, उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाषा के मुख्य तत्व होते हैं। भाषा के मुख्य तत्व होते हैं ध्वनि, संकेत, चिन्ह या सभी। तो क्या होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का सही आंसर? तो भाषा के मुख्य तत्व होते हैं तो आपका आंसर होगा सभी, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बालक को भाषा शिक्षण की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए। तो कैसा होना चाहिए? राष्ट्रभाषा, मातृभाषा, द्वितीयक भाषा या प्रादेशिक भाषा। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सही आंसर क्या होगा? अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं कि बालक को भाषा शिक्षण की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए, तो आपका आंसर होगा मातृभाषा, विकल्प नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि मातृभाषा का अर्थ है, तो मातृभाषा का अर्थ क्या है? परिवार की भाषा, माँ की भाषा, पिता की भाषा या उपरोक्त सभी। तो मातृभाषा का जो अर्थ है वह है उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मातृभाषा का मुख्य उद्देश्य होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है मातृभाषा का मुख्य उद्देश्य होता है तो क्या होता है? मानसिक विकास, शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास या उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का जो सही आंसर होगा वह है उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाएगा कि मातृभाषा का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आपका आंसर होगा उपरोक्त सभी, मानसिक विकास, शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास और उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि है, तो कौन सी है? मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि बताना है आपको, कौन सी है? तो इसका विकल्प चार आपके सामने दिए हैं, आगमन विधि, निगमन विधि, अनुकरण विधि या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वह उपरोक्त सभी, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा कि मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि है, तो आपका आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रत्यय के प्रवर्तक हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रत्यय के प्रवर्तक हैं, तो कौन है इसके प्रवर्तक? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर होगा वह है आई के डेविस। आई के डेविस विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, आई के डेविस। अगला क्वेश्चन है शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है, तो किसने किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है किसने किया? Robert Mager, Robert Miller, B S Bloom या बी ओ स्मिथ। तो इसका जो सही आंसर है वह है B S Bloom. B S Bloom विकल्प नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जो तीस का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि सूक्ष्म से स्थूल की ओर शिक्षण सूत्र की पालन, सूत्र की पालन किस विधि में स्पष्ट दिखाई देता है? तो कौन सी जो विधि है उसमें स्पष्ट दिखाई देता है? तो आपका जो सही आंसर होगा वह है निगमन विधि। निगमन विधि सही आंसर हो जाएगा, विकल्प नंबर जो है दो इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुसरण करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह कौन सी विधि है? तो इसका जो सही आंसर है वह है आगमन विधि। कौन सी विधि है? आगमन विधि है। प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुसरण करता है? तो आपका आंसर होगा आगमन विधि का। अगला क्वेश्चन है कि प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए कौन सी विधि आपकी दृष्टि में उत्तम होगी? तो कौन सी विधि है जो उत्तम होगी आपकी दृष्टि में? व्याख्यान विधि, समस्या समाधान या आगमन विधि या निगमन विधि। तो इसका जो सही आंसर होगा वह है आगमन विधि। आगमन विधि सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि भाषा दक्षता का प्रारंभिक कौशल है, तो क्या है? सुनना, बोलना, पढ़ना या लिखना। भाषा दक्षता का प्रारंभिक कौशल है, क्या है प्रारंभिक कौशल? तो आपका जो सही आंसर होगा वह है सुनना। क्या है प्रारंभिक कौशल? सुनना है। विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मौन पठन के विषय में धारणा है। तो क्या है मौन पठन के विषय में धारणा है? इन इसमें पठन की गति धीमी हो जाती है, एकाग्रचित होकर पढ़ने का अभ्यास होता है, या पढ़ने की धीमी ध्वनि ओंठों से निकलती है, इसे आदर्श वाचन के तुरंत बाद किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का जो सही आंसर होगा वह एकाग्रचित होकर पढ़ने का अभ्यास होता है। विकल्प नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि मौन वाचन से क्या लाभ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मौन वाचन से क्या लाभ है? ज्ञान की वृद्धि है, अवकाश के समय का सदुपयोग, खरीदी गई किताब का सदुपयोग या शारीरिक वृद्धि। तो आपका जो सही आंसर होगा वह है ज्ञान की वृद्धि। ज्ञान की वृद्धि विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा कि मौन वाचन से, मौन वाचन से आपको क्या लाभ है, मौन वाचन से आपको क्या लाभ है। तो आपका जो सही आंसर होगा वह है ज्ञान की वृद्धि। ज्ञान की वृद्धि होती है मौन वाचन से। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में आप कहेंगी कि पठन हो रहा है? तो कौन सी स्थिति में आप कहेंगे कि पठन हो रहा है? तो आपका जो सही आंसर है वह है अनुमान के साथ भावग्रहण। अनुमान के साथ भावग्रहण विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बच्चों की सशक्त लेखन क्षमता का परिचायक है, क्या है? सुंदर लिखावट या अलंकारिक भाषा या सशक्त वाक्य या मौलिक विचार। तो बच्चों की सशक्त लेखन क्षमता का परिचायक है तो वह है मौलिक विचार। मौलिक विचार सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर डी। विकल्प नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि सरसरी तौर पर किसी पाठ को देखकर उसकी विषय वस्तु का पता कर लेना क्या है? पढ़ने की निम्न स्थिति को दर्शाता है। पढ़ने की कुशलता कुशलता का अंतिम पड़ाव है। पढ़ने की एक महत्वपूर्ण कुशलता है। पढ़कर समझने का पहला प्रयास है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का जो सही आंसर होगा वह है पढ़ने की कुशलता का अंतिम पड़ाव है, यानी कि विकल्प नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि सभी भाषाई कुशलताएँ एक दूसरे से अलग होती हैं, एक दूसरे से बढ़कर हैं, एक दूसरे को प्रभावित नहीं करती, एक दूसरे से संबंधित हैं। तो आपका जो सही आंसर होगा वह है एक दूसरे से संबंधित हैं कि जो भाषाई कुशलताएँ हैं वह क्या हैं, एक दूसरे से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है कि भाषाई कौशलों के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर वह कौन सा कथन बताना है कि वह कौन सा कथन है जो सही है, भाषाई कौशलों के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो आपका जो सही आंसर होगा वह है सभी भाषाई कौशल अंत अंततः संबंधित हैं, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वह सही आंसर हो जाएगा। सभी भाषाई कौशल अंततः संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है कि सुनना कौशल के बारे में कौन सा उचित नहीं है। तो आपको यहाँ पर क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा, क्योंकि यहाँ पर आपसे नहीं है, नहीं पूछा है कि सुनना कौशल के बारे में कौन सा उचित नहीं है। तो कौन सा उचित नहीं है, तो आपका जो सही आंसर होगा वह है सुनना कौशल सबसे कम महत्वपूर्ण है, यानी कि विकल्प नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो आपको यहाँ पर अब सही बताना है कि भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना एक क्रम से सीखे जाते हैं। सुनना और पढ़ना निष्कर्ष कौशल है। पढ़ना और लिखना कौशल में कोई संबंध नहीं है। सभी कौशल एक दूसरे के साथ अंततः संबंधित होते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वह है सभी कौशल एक दूसरे के साथ अंततः संबंधित होते हैं, यानी कि विकल्प नंबर डी जो है वह सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पठन कौशल से अभिप्राय है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पठन कौशल से आपका क्या अभिप्राय है? तो आपका जो सही आंसर होगा वह है पढ़कर समझना। क्या अभिप्राय है आपका? पढ़कर समझना। विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा कि पठन कौशल से आपका क्या अभिप्राय है, तो आपका आंसर होगा पढ़कर समझना। अगला क्वेश्चन है सुनना कौशल में शामिल है, तो क्या है सुनना कौशल में शामिल है, क्या है इसमें शामिल? तो इसमें शामिल है दूसरों की बात सुनने में रुचि, धैर्य और प्रतिक्रिया, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वह इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number forty forty five का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि बच्चों में पठन संस्कृति का विकास करने के लिए अनिवार्य है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन होगा कि बच्चों में पठन संस्कृति का विकास करने के लिए अनिवार्य है, तो क्या अनिवार्य है? तो आपका आंसर होगा बाल साहित्य पठन हेतु प्रेरणा। बाल साहित्य पठन हेतु प्रेरणा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि हम जो वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँच जाएगी। आपको बेल आइकन दबाना है, उस पर ऑल लिख कर आएगा, ऑल पर दबाना है, जिससे हम जो वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जो नोटिफिकेशन होगी वह आपके यहाँ पहुँच जाएगी। और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो अपलोड करते हैं उसकी पीडीएफ फाइल यहाँ पर उपलब्ध कर देते हैं। और बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको सभी विषयों से संबंधित हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।